दोस्तों करंटली अभी सरप्राइज़ का दूसरा नाम भी हो गया है, जो कि है marvel स्टूडियोज़। यानी कि हम लोग को लग रहा था कि सैन डिएगो कॉमिक कॉन में हम लोग को सिर्फ फेज़ फाइव रिवील होता नजर आएगा, लेकिन marvel स्टूडियोज़ ने phase 6 भी रिवील कर दिया। और ये क्या, एक ही ईयर में दो एवेंजर्स मूवी, ये चीज़ें तो फैंस अपने में भी नहीं सोच सकती थी, लेकिन यहाँ पे marvel स्टूडियोज़ ने बहुत जल्दी काम किया और यहाँ पे एवेंजर्स एंड गेम के कुछ ही टाइम बाद हम लोग को काफ़ी लंबी एवेंजर्स 5 मूवी देखने को मिलने वाली है, जो कि मे भी हो सकता है दो पार्ट में हो, जैसे कि kang dynasty और सीक्रेट वॉर। ये दोनों एक दूसरे से काफ़ी कनेक्टेड है, इसीलिए एक ही ईयर में आ रही है। लेकिन आज हम लोग सब कुछ डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों कंप्लीट वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोग कर दीजिए वीडियो को लाइक और कमेंट करके बताइए कि आप marvel स्टूडियोज़ के कौन से नए प्रोजेक्ट के लिए ज़्यादा खुश है। साथ ही साथ जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी ComicBook Talks फैमिली का हिस्सा बन जाइए। तो दोस्तों हम लोग शुरुआत करते हैं बिल्कुल नई अपडेट से। अब सबसे पहले दोस्तों अगर हम लोग फेज़ 5 की बात करें तो यहाँ पे डेयरडेविल का हम लोग को पहला लुक देखने को मिला है, जो कि काफ़ी औसम है और इसका सूट का कलर भी चेंज हो गया है, जो कि रेड से येलो है। और यहाँ पर अगर हम लोग बात करें डेट वाइज मूवी की, तो सबसे पहले नाम आ रहा है एंटमैन क्वांटम मेनिया का, जो कि हम लोग को दिखाई देगी 17 फरवरी 2023 में। और यहाँ पे हम लोग को पहला पोस्टर भी दिखाई दिया है, जहाँ पे हम लोग देख सकते हैं एंटमैन की डॉक्टर कैसी लैंग को भी, के पास खुद भी एंटमैन या फिर वास्प का सूट है और उसका कलर है पर्पल। और यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कैंग को भी, जो कि पीछे हम लोग को दिखाई दे रहा है। अब दोस्तों अगले प्रोजेक्ट की बात करें तो वो है सीक्रेट इन्वेजन, जो कि आ रहा है स्प्रिंग 2023 में। और यहाँ पे दोस्तों इसकी कुछ रीफिल्मिंग हो रही है और मैं भी आगे जाके बहुत जल्दी हम लोग को इसका पहला टीजर ट्रेलर भी देखने को मिल जाए। लेकिन अगर हम लोग बात करें अगली मूवी की, तो वो है Guardians of the Galaxy volume 3, जो कि आ रही है मई 2023 में। और यहाँ पे एको की अगर हम लोग बात करें तो हम लोग को देखने को मिल रही है समर 2023 में, जहाँ पे ये कंफर्म होता हुआ नजर आया है कि दो मेन कैरेक्टर का केमियो होगा, जो कि पहला है किंग पिन, जो कि हॉकाई के टीवी सीरीज़ में बच गया था, और दूसरा डेयरडेविल। और हम लोग बात करें आपकी सबसे फेवरेट टीवी सीरीज़ जो कि है लोकी सीजन 2, वो भी हम लोग को समर 2023 में देखने को मिलेगी, जहाँ पे आगे जाके ये पता चलेगा कि लोकी सिल्वी को कैसे खोजेगा और यहाँ पे कैंग की मिस्ट्री को कैसे सॉल्व करेगा। अगर प्रोजेक्ट की बात करें तो वो आ रही है द मार्वल्स, जो कि आएगी जुलाई 2023 में, जहाँ पे ना सिर्फ हम लोग को मोनिका दिखाई देगी, जो कि हम लोग को देखने को मिली थी वांडा विजन की टीवी सीरीज़ में, बल्कि यहाँ पे एक्टिव इन्वॉल्वमेंट होगा मिस marvel का भी। अब यहाँ पे आप लोग को पता होगा कि मिस marvel का जो बैंगल है उसमें से अजीब सी क्वांटम एनर्जी निकली थी, जहाँ पे वो पता नहीं कहाँ टेलीपोर्ट हो गई और उसकी जगह कैप्टन marvel आ गई थी, और वहीं से कहानी शुरू होगी द मार्वल्स मूवी की। इन सब के बाद दोस्तों अगर हम लोग बात करें तो एक और मूवी आ रही है जो कि है 3 नवंबर 2023 में, जिसका नाम है ब्लेड। अब दोस्तों ये कंफर्म नहीं हुआ है क्या ये मूवी आर रेटेड होगी कि नहीं, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे जैसा कहा जा रहा है कि एंथोनी स्टार अगर यहाँ पे आते हैं जो कि ड्रैकुला का रोल प्ले करेंगे ब्लेड के अगेंस्ट, तो ये मूवी तो आर रेटेड होनी चाहिए डेडपूल की तरह, तभी ऑडियंस को देखने में ज़्यादा मज़ा आएगा। अब चलिए अगर हम लोग बात करें अपने अगले प्रोजेक्ट की, तो वो है आयरन हार्ट की टीवी सीरीज़, जो कि आ रही है फॉल 2023 में। लेकिन दोस्तों यहाँ पे एक और टीवी सीरीज़ है जिसका शायद अभी डेट कंफर्म नहीं हुआ है, लेकिन टाइटल चेंज हो गया है। आप लोग को पता है एगथा की टीवी सीरीज़ भी अनाउंस हुई थी और उसका टाइटल था एगथा हाउस ऑफ हार्कनेस, लेकिन वहाँ से चेंज होके हो गया है कोवेन ऑफ केओस। अब यहाँ पे अगर हम लोग बात करें स्प्रिंग 2024 की, तो हम लोग को देखने को मिलेगी डेयर डेविल, जहाँ पे अपने मैट मोडक वापस आ रहे हैं और यहाँ पे कहा जा रहा है ये सबसे लंबी टीवी सीरीज होने वाली है, जहाँ पे 18 एपिसोड हम लोग को देखने को मिलेंगे। लेकिन अगर हम लोग बात करें मई 2024 की, तो हम लोग को देखने को मिली है Captain America the New World Order, और ये बन रही है सैम विल्सन पे। और यहाँ पे जितने भी इवेंट्स हैं वो एग्जैक्टली उसी समय से शुरू होंगे जहाँ पे Falcon and Winter Soldier end हुई थी। लेकिन अगर हम लोग बात करें जुलाई की, तो हम लोग को देखने को मिलने वाली है थंडरबर्ड्स। अब लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है दोस्तों कि इसमें रेड हल्क का भी इन्वॉल्वमेंट होना चाहिए, तभी ज़्यादा मज़ा आएगा। लेकिन जो रेड हल्क का रोल प्ले करने वाले थे यानी कि जनरल रॉस, उनके जो एक्टर हैं उनकी डेथ हो चुकी है। तब यहाँ पे देखना पड़ेगा marvel स्टूडियोज़ इसे कैसे एडजस्ट करता है। लेकिन दोस्तों इन सब के अलावा marvel ने यहाँ पे phase 6 की भी announcement कर दी है, तो चलिए उसको भी समझ लेते हैं। अगर हम लोग बात करें 8 नवंबर 2024 की, तो हम लोग को देखने को मिलने वाली है फैंटास्टिक फोर मूवी। अब इस मूवी का ऑडियंस कब से इंतज़ार करी थी, क्योंकि ना आगे जाके ये मूवी गैलेक्टस को दिखा सकती है, बल्कि एक और इम्पॉर्टेंट विलन जो कि एवेंजर्स सीक्रेट वॉर में अपीयर होगा वो भी आएगा, जो कि और कोई नहीं बल्कि है डॉक्टर डूम। लेकिन अगर हम लोग बात करें ऑडियंस की और हाइप को क्रिएट करने की, तो आ रही है 2025 मई में, वो है avengers kang dynasty. और यहाँ पे उसके बाद नवंबर में आ रही है एवेंजर्स सीक्रेट वॉर। अब दोस्तों मज़े की बात यह है कि ये दोनों एवेंजर्स टाइटल मूवी एक ही समय पे आ रही है, यानी कि दोस्तों पहली बार ऐसा हो रहा है जब ऑडियंस को एक ही टाइम पे दो एवेंजर्स मूवी के मज़े मिलेंगे। लेकिन यहाँ पे दिखाया क्या जाएगा इसे भी हम लोग थोड़ा समझ लेते हैं। असल में दोस्तों अगर हम लोग बात करें kang dynasty की, तो जैसा कि ह्यू रीमेस ने कहा था कि अगर उसे ख़त्म कर दिया जाएगा तो जितनी भी टाइमलाइन वो बनाया है सबकी ब्रांच रियलिटी ओपन हो जाएगी और एक तरीके से मल्टीवर्स में कियोस क्रिएट हो जाएगा, जिससे उसके बाकी कैंग के वेरिएंट्स को मौका मिल जाएगा और वो बाकी मल्टीवर्स पर कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे। क्योंकि ह्यू रीमेस के अकॉर्डिंग वो तो काफ़ी अच्छा वर्जन है और उसके जो बाकी कैंग के वेरिएंट्स है वो काफ़ी इवल है। तो ऐसा हो चुका है, यानी लोकी और सिल्वी की वजह से हम लोग को ये दो एवेंजर्स मूवी देखने को मिल रही है। अगर यहाँ पे सिल्वी ये सब नहीं करती तो शायद मे भी ऐसा ना हो पाता। लेकिन ऑल टुगेदर अब यहाँ पे ये देखना पड़ेगा कि कौन सा कैंग कितना खतरनाक है और आगे जाके वो kang dynasty में कैसे दिखाई देगा। क्योंकि दोस्तों अगर हम लोग बात करें एवेंजर्स क्वांटम मेनिया की, तो वहाँ पे भी हम लोग को एक कैंग दिखाई दे रहा है, लेकिन यहाँ पे marvel स्टूडियोज ने पहले कंफर्म कर दिया है कि हम लोग को टाइम टू टाइम अलग वर्जन के कैंग दिखाई देंगे। यानी कि हो सकता है जो क्वांटम मेनिया में कैंग दिखाया जा रहा है, लोकी सीजन 2 में जो अपीयर होगा वो बिल्कुल अलग हो और यहाँ पे kang dynasty के जो मेन कैरेक्टर हो वो एकदम अलग। लेकिन यहाँ पे सबसे मज़े की बात यह है कि अगर एवेंजर्स सीक्रेट वॉर 2025 में आ रही है, यानी कि उसको बिल्डअप करने के लिए बहुत कुछ कवर अप करना पड़ेगा, इसलिए तो marvel ने इतने प्रोजेक्ट की announcement की है। और यहाँ पे टीवी सीरीज़ भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, खासकर एवेंजर्स सीक्रेट इन्वेजन, क्योंकि दोस्तों आगे जाके स्क्रल का भी हम लोग को काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल देखने को मिलने वाला है। लेकिन अब हम लोग समझ लेते हैं कि आगे जाके अगर हम लोग को एवेंजर्स सीक्रेट वॉर देखने को मिलती है तो मल्टीवर्स से कौन से हीरोज़ की आने की पॉसिबिलिटी है। अब जैसे कि अगर हम लोग बात करें जितना भी phase 6 तक हम लोग को announcement देखने को मिला है उसमें से बहुत सारी ऐसी डेट्स है जहाँ पे कोई भी मूवी हम लोग को देखने को नहीं मिली है, लेकिन हाँ वो स्लॉट अभी खाली दिखाई दे रहा है, तो मे भी आगे जाके उसमें हम लोग को म्यूटेंट्स देखने को मिल जाए। सबके बाद उनमें से एक स्लॉट ऐसा भी होगा जो कि सीधे खाली होगा थॉर मूवी के लिए। यानी दोस्तों ऑडियंस अगर थॉर 5 का वेट कर रही है तो बहुत जल्दी वो भी हम लोग को देखने को मिलेगा, जहाँ पे जो अपना थॉर है वो हरक्यूलिस से बैटल करने के बाद सीधे अपीयर होगा एवेंजर्स 5 में। लेकिन जब ये सब मूवी मल्टीवर्स के कॉन्सेप्ट पे बेस है तो यहाँ पे phase 6 में डॉक्टर स्ट्रेंज 3 की भी announcement होनी चाहिए थी, तो यानी कि एक स्लॉट उनके लिए भी होगा जो कि आगे जाके कंफर्म होता नजर आएगा। और यहाँ पे हम लोग को समझ में आ जाएगा कि डॉक्टर स्ट्रेंज मल्टीवर्स को ठीक करने की कैसे कोशिश कर रहे हैं। और यहाँ पे ऑडियंस का ये भी क्वेश्चन आएगा, क्या आगे जाके हम लोग को कुछ ऐसे वेरिएंट्स दिखाई दे सकते हैं जो कि कैंग, गैलेक्टस या डॉक्टर डूम का सामना करे, जो कि अभी अपने करंट मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स में नहीं है। जैसे कि अगर हम लोग बात करें टोनी स्टार्क की, उसके बाद अपने स्टीव रॉजर्स कैप्टन अमेरिका की, नताशा की, और भी काफ़ी लोग हैं। तो मे भी दोस्तों ऐसा पॉसिबल हो सकता है कि यहाँ पे मल्टीवर्स से हम लोग को टोनी स्टार्क दिखाई दे और कैंग का सामना करे, क्योंकि अगर हम लोग कॉमिक बुक पढ़ेंगे तो कैंग का सबसे बड़ा एनिमी आयरन मैन है और यहाँ पे वो हर एक मल्टीवर्स से टोनी स्टार्क का नामो निशान हटाना चाहता है ताकि वो हर एक टाइमलाइन में आसानी से रूल कर पाए। दोस्तों अभी भी कुछ ऐसे प्रोजेक्ट है जिनके बारे में और डिटेल में समझना बाकी है, जैसे कि लोकी सीजन 2 जिसकी एक गजब की लीक आई है, जो मैं किसी अगली वीडियो में आपको बताऊंगा।